So hi everyone, welcome back to the channel. तो गाइज़ आज की ये जो वीडियो होने वाली है वो Jharkhand B.Ed entrance exam से रिलेटेड है। तो जैसा कि मैंने आप सबको बताया था कि मिड फरवरी तक हमें इसके फॉर्म देखने को मिल जाएंगे, तो वैसा ही हुआ। पंद्रह फरवरी you know आज और कल के बीच में ये आ चुका है नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, और मैंने जो भी इससे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे उसको एक जगह पर नोट डाउन कर लिया है, so that I can share with you all. तो हम लोग सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अभी समझते हैं कि ये जो सेशन है वो आपका क्या रहेगा। दो हज़ार दो हज़ार चौबीस से छब्बीस तक का ये सेशन रहने वाला है। और बेसिकली ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा वो B Ed, M Ed, B P Ed and M P Ed entrance सबका एग्ज़ाम होगा। बट बेसिकली हम लोग अभी यहाँ Jharkhand B.Ed entrance के बारे में बात करेंगे। तो फॉर्म फिल करने की जो डेट है वो क्या है, वो है पंद्रह फरवरी से लेकर के पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस तक। समझ रहे हो, एक महीने का टाइम मिला है आप लोगों को। बट हमें क्या करना है कि लास्ट डेट का वेट नहीं करना है। आप लोग आराम से you know दस मार्च तक में आप लोग फिल कर लेना, क्योंकि लास्ट टाइम में आप लोग सब जानते हो कि सर्वर का कुछ प्रॉब्लम होता है, लास्ट टाइम में फॉर्म फिल नहीं कर पाते हैं अच्छे से, ठीक है, बहुत किसी का रह जाता है, तो केयरलेस नहीं रहना है, हमें टाइम से अपना फॉर्म फिल कर लेना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी में सबसे पहले समझना है कि जिन जिनका भी ग्रेजुएशन फाइनल हो चुका है, पोस्ट ग्रेजुएशन फाइनल हो चुका है, आप लोग दोनों एलिजिबल हो, ठीक है। और इसमें परसेंटेज का क्राइटेरिया होता है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपने अगर ग्रेजुएशन किया है चाहे पीजी किया है, तो दोनों में मिनिमम आपका क्या होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ओके। और अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फोर्टी फाइव परसेंट आपके होने चाहिए ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में, ओके, ठीक है। तो ये बस बेसिक सा एलिजिबिलिटी है। अब आ, कुछ बी टेक वाले कैंडिडेट्स होते हैं जिनको ऐसा रहता है कि अगर बीएड करना है तो क्या वो कर सकते हैं, तो लाइक वो कर सकते हैं, बट उनकी स्पेशलाइजेशन साइंस एंड मैथ्स में होनी चाहिए, ठीक है। मतलब कि उन्होंने उनके उनका जो सब्जेक्ट होगा उसमें ये उन्होंने कर रखा हो एंड टू हंड्रेड मार्क्स के अराउंड उनका you know इस मैथ्स या साइंस का, मैथ्स और साइंस का टू हंड्रेड मार्क्स का कंट्रीब्यूशन रहना चाहिए। तो एक बार ये डिटेल से आप लोग अपने फैकल्टी से भी पता कर सकते हो, ठीक है। बट बेसिक सी बात है कि बीटेक वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका भी अगर मैथ्स और साइंस रहा है तो वो लोग भी फिल कर सकते हैं। एंड उनका भी जो परसेंटेज क्राइटेरिया है वो ऐसा है कि मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। अगर वो किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मिनिमम उनका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है।
अब एक बात को समझिएगा कि अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप किसी भी कैटेगरी में काउंट नहीं होगे, ठीक है? आप आओगे जनरल कैटेगरी में, ठीक है? इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। अब बात आती है सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि can final year students apply ठीक है? तो क्या कोई फाइनल ईयर का स्टूडेंट है जिनका अभी फाइनल रिजल्ट नहीं आया है, मीन्स उनके सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो क्या अपीयरिंग स्टूडेंट्स, ये अपीयरिंग स्टूडेंट्स भी फिल कर सकते हैं फॉर्म? तो आंसर will be yes, ये लोग भी फिल कर सकते हैं फॉर्म, बट उनकी जो कैंडिडेचर की वैल्यू होगी वो तभी सक्सेसफुल होगी जब उन जब एडमिशन का टाइम होगा और उस टाइम तक उनका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए। मतलब फिर से समझिए कि जब आपका, आपको एडमिशन कराने जाना होगा बीएड के कॉलेज में, तब तक आपका बीए का बिल्कुल, मतलब कि ग्रेजुएशन का बिल्कुल क्लियर हो चुका होना चाहिए, ठीक है? आपका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए। तो अगर ऐसा हो जाएगा तो आपका सक्सेसफुल रहेगा एंड जो भी आपका रिज़ल्ट आएगा वही <laughs> क्राइटेरिया रहना चाहिए परसेंटेज का कि मिनी अगर आप जनरल से हो तो फिफ्टी परसेंट, अगर किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फोर्टी फाइव परसेंट, ओके। अब हम लोग बात करते हैं कि you will have to choose only one subject, honour subject, ठीक है? तो जब आप फॉर्म फिल करोगे तो वहाँ आपका ऑप्शन आएगा कि आपको एक सब्जेक्ट को चूज़ करना होगा। तो ये जो मेनली जो सब्जेक्ट होगा वो आपका ऑनर्स पेपर ही रहता है, ठीक है? तो जैसे मैंने इंग्लिश ऑनर्स <laughs> किया है ग्रेजुएशन, इंग्लिश ऑनर्स से मैंने ग्रेजुएशन किया है, तो मेरा जो सब्जेक्ट हुआ टीचिंग का मेथड पेपर जिसको कहते हैं हम लोग, वो मेरा इंग्लिश लिटरेचर ही हुआ, ठीक है? तो I think यहाँ तक मैं क्लियर हूँ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो एग्ज़ाम डेट यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एग्ज़ाम डेट हमारा क्या है, 21 अप्रैल 2024 है, ठीक है? मतलब कि अगर आप लोग काउंट करोगे, आज हमारा कितना हो रहा है, फिफ्टींथ ऑफ फरवरी हो रहा है जब मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ, ओके? तो इक्कीस अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होना है, तो मतलब ओवरऑल हम लोग ले सकते हैं कि टू मंथ से ज़्यादा ही आपके पास टाइम है, ठीक है? तो दो महीने आराम से आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो, ठीक है? और उसके बाद अब ये जो एग्ज़ाम होगा वो ओ ओ एम आर सीट पे होना है, ऑफलाइन मोड में होगा, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है? अब फ़ी की बात कर लेते हैं कि फॉर्म की फ़ी क्या रहने वाली है। तो जनरल कैटेगरी की फॉर्म की फ़ी क्या रहेगी, थाउजेंड रुपीज़ रहेगी, ठीक है? अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो, अगर किसी कैटेगरी में भी आते हो बट अदर स्टेट से हो, झारखंड के नहीं हो, तो भी आपका थाउजेंड रुपीज़ ही रह लगने वाला है, ठीक है? अब जो ओ बी सी है, अदर बैकवर्ड क्लासेस से बिलोंग करते हैं, तो उनका seven hundred fifty rupees charge होने वाला है। और उसके अलावा किसी भी कैटेगरी की फीमेल है, एस सी और एस टी, सबका क्या लगेगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगने वाले हैं, ओके? तो ये रही पूरी फ़ी की क्राइटेरिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, can students of other states fill this form? तो क्या अलग, मतलब झारखंड के अलावा किसी और स्टेट के स्टूडेंट हैं तो वो भी क्या फिल कर सकते हैं, ठीक है? तो बिल्कुल हाँ, वो फिल कर सकते हैं। और बस उनका ये रहेगा कि फिफ्टीन परसेंट सीट ही ओपन रहता है, तो उसी में से आपको फाइट करना होगा और उसी में आना पड़ेगा, ठीक है? If I talk about mine, तो अब मैं भी बिहार से हूँ, तो You know आप गवर्नमेंट कॉलेज में भी एडमिशन ले सकते हो, जैसे कि मैंने लिया, और आपकी रैंक बस अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। मतलब फिफ्टीन परसेंट तो आपको मिल रहा है ना सीट, तो आप उसमें फाइट कर सकते हो आराम से, ठीक है। तो आंसर will be yes कि अदर स्टूडेंट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं and even they can take admission in government college too, okay. तो अब हम लोग बात कर लेते हैं एकदम आराम से एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो देखिए हंड्रेड क्वेश्चंस का आपका एग्ज़ाम होने वाला है, फोर हंड्रेड मार्क्स, और उसके बाद इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की, मीन्स वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर आपने you know चार क्वेश्चन गलत किए तो आपका पाँच मार्क्स चला जाएगा, मतलब चार तो जाएगा ही और एक एक्स्ट्रा और मार्क्स चले जाएंगे, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग भी है। अब जो सब्जेक्ट्स हैं इस, इसमें तो बेसिकली लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी है, भाषा दक्षता जिसको बोलते हैं, तो हिंदी में उसके फिफ्टीन क्वेश्चंस आएंगे और इंग्लिश से फिफ्टीन क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि, उससे चालीस क्वेश्चन रहेगा और रीजनिंग से भी क्या रहने वाला है, थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो इससे हंड्रेड क्वेश्चंस हमने देखे कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन है उसका, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि बस दो महीने हैं आपके एग्ज़ाम होने में और फॉर्म भरने के लिए आप लोगों को वन मंथ का टाइम मिला है, तो आप लोग आराम से फॉर्म अच्छे से फिल करें, ठीक है। फॉर्म कैसे फिल करना है, एक अगर डाउट हो रहा हो इस पर तो मैं कोशिश करूँगी कल मैं एक वीडियो डालूँ इस पर, ठीक है। तो सबसे पहले वो बात कि फॉर्म कैसे फिल करना है, फ़ोटो जो आप डालोगे वो भी मतलब कि बिल्कुल आपका फेस क्लियर होना चाहिए, मतलब ईयर भी बहुत अच्छे से आना चाहिए, मतलब कुछ थोड़ी थोड़ी चीज़ों के कारण कभी-कभी क्या होता है कि फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है कि फॉर्म हम अच्छे से भरें, ठीक है। अब दूसरी बात हम करते हैं कि दो महीना का टाइम बचा है, तो दो महीने में हम लोग किस तरह से स्टडी करें जिससे कि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रैंक आए। और आप लोगों को भी जैसा कि पता है कि रैंक अच्छा रहेगा तो क्या होगा कि आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो और गवर्नमेंट कॉलेज की जो फ़ी होती है वो ना के बराबर है, ठीक है। मतलब you will, अगर आप किसी कैटेगरी से हो तब तो आप समझो कि ज़ीरो रुपी में आपका, मतलब कि बस कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर क्या होगा कि ज़ीरो रुपी है, ठीक है। अगर आप जनरल से भी हो तो अराउंड वो सिक्सटीन टू ट्वेंटी थाउजेंड में आपका बीएड कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेकर के बहुत ही आराम से you know BEd आप कर सकते हो, ठीक है। इसलिए दो महीना, दो महीने का जो टाइम है उसको थोड़ा सीरियसली लेकर के हमें पढ़ना होगा और बहुत कुछ ऐसा टफ नहीं है, आराम से आप कर सकते हो, ठीक है। बट वही है कि कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है एंड बहुत ही खुशी और हंसते हुए पढ़ना है। और I can promise one thing कि नेक्स्ट डे ही मैं सिलेबस पर एक वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, जिससे कि आपको क्लियर हो जाए कि आखिर पढ़ना क्या क्या है। एंड then उसके बाद भी अगर आपको इंग्लिश सब्जेक्ट में या किसी और सब्जेक्ट में आपको कुछ भी हेल्प चाहिए हो तो आप वो भी बोल सकते हो, I will definitely do that. So guys, यहाँ तक ही वीडियो को रहने देते हैं एंड अगर कोई भी डाउट आपका रह गया हो इसके रिगार्डिंग तो आप लोग कमेंट में पुट, पुट डाउन कर सकते हो उसको, I will be replying you there. तो आई होप ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी। एंड uh, कल मैं सिलेबस की वीडियो पक्का से डाल दूँगी। And okay so good night and मुझे थोड़ा सा जुकाम भी हुआ है बट मैं सुबह से सोच रही थी कि मुझे बनाना है video because already there were so many request कि इसके रिगार्डिंग वीडियो बनाई है, अब तो फॉर्म भी आ गई है, ठीक है। तो अभी I got the time and I felt better कि हाँ बनाना चाहिए, अब थोड़ा अच्छा लग रहा है तो मैंने बनाया। तो I will be putting videos tomorrow also, ठीक है, अबाउट द सिलेबस और about how can you fill the form correctly. Okay, thank you so much for watching, and if you have not subscribed to the channel, do subscribe. Bye bye, take care.